कि अग्या करते हैं इसका नाम जैसे इंडिया कैंसर सुसाइटी तो पहले अगर हम इनके काम के बारे में जानना चाहें कि हम क्या करते हैं कि अभी क्या करते हैं तो हम पांच एरियाज में काम करते हैं सबसे पहला है अब लोगों को पता होता है सुना होता है लेकिन वो शायद गलब भी हो सकता है फिर दर के जैसा हो सकता है तो वह एक्जक्ली है क्या कैंसर क्या है यह पहले हम बताते हैं फिर उसके पाल में उसे दील कैसे किया जाए हमारा अवेर्नेस का में पॉइंट ऑफ यू है कि उससे बचा कैसे भी जाए यह भी हम थोड़ा सा बता देते हैं दूसरा बाट आता है स्क्रींग मतलब कि इनिशल जाच की जिससा है मतलब हम उसे कहेंगे कभी खुछ स्क्रीमिंग कैंसर होने से पहले की स्टेज पीबी आमें पता देती थी यह है कि कुछ संबावना है क्या तो वह पाट काश्रीनिंग तो उसका भी हम सपर्ट देते हैं कम्मिनिटी में जाके कभी हमारे समस्ता में भी रखते हैं तीसरा पार्ट है टीटमेंट से वेलेटब हमारी समस्ता नौन प्रॉफिट और्गनेजेशन है लेकिन खुद टीटमेंट हम डॉक्टर के थूर नहीं देते हैं हमने नैशनल लेवल पर कुछ हॉस्पिटल सप्वेंट किये हैं कि जहां पर जब पेशन जाता है और वो अपर एकनोमिकली सपोर्ट उनको चाहिए तो वो हॉस्पिटल हमें कॉंटक करता है क्योंकि हमने हुस्पिटल को बताया हुआ है कि आप हमारे पास आ सकते हैं उन हस्पिटल को हम क्राइटेरियर देखते हैं तो यह सब चीज़े देखके हम कीइशन को हमने कुछ ऑस्पिटल को एंपड़ किया है तो वहां पर अगर और कोई पेशिंट जाता है एकनोमिकल सपोर्ट चाहिए सोच बूट्र हमी का सबग्राइव कोस्पोर्ट करता है तो श हम सबूट करते हैं लेकिन पिर हमारे यहां पर दॉक्टर का पैनल अलग है कि जो evaluate करता है इन पेशेंट को भी, कि how much they require, और social evaluation भी होता है, ये तीसरा पार्ट हो गया, सौर्था पार्ट है rehabilitation and survivorship, ये पार्ट में cancer होने के बाद में, जब पेशेंट वो treatment से उजरता है, या फिर treatment होने के बाद में भी, उस patient को बहुत सारी और support की requirement होती है, सिर्फ treatment देख कि नहीं होता है, बहुत आ social support की दरूस होती है, या फिर occupational अगर disabled होई जाता है, तो उन्हें और कैसे मदद दी जा सकती है, तो ये पार्ट आता है rehabilitation, और हम वो जो दोर होता है, वो उससे भाहर कैसे निकल जाए, इसके लिए भी हम activities लेते हैं, या अलग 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 survival के साथ पांचवा पार्ट है cancer की registry and the research, इंडिया जर्नल, cancer की जर्नल जो हमारा बनता है इंडिया में, हमारा ही institute का authenticated है cancer की related जर्नल बहार निकलता है वो इंडिया में, क्योंकि इसकी जो registry है, मुंबई-based registry, वो सबसे पूरानी registry है, मतलब मुंबई में cancer अगर किसी को होता है, तो हम हम उनका record रखते हैं, फूरा जितना हो सकते हम hospitals में अलग एलग जाते हैं, आपे उनका record रखते हैं, उससे कुछ information पता चलती है, उसमें हम कुछ और बीच में, मतलब जैसे कि यहां पे जादा cancer है, तो हम कुछ और कर सकते हैं, इस ताइम के research हो, तो यह तरीका के research, क्योंकि paper publish करने वाले बहुत सारे experts होते हैं हमारे साथ, तो यह registry बहुत मतलब landmark है, क्योंकि यह भी रखना बहुत बड़ी बात है, कि रेकॉर्ड ही ना हो, तो उसके बारे में तुम पताएंगी चलेगा, तो यह हमारे समस्ता पाच्वापाइट है, यह इसे पाच बड़े-बड़े हम कह सकते कि area हमने divide किया हो, तो अभी हम actual चालू करते कि cancer, तो cancer exactly जान लेते हैं मतलब क्या, कि बहुत हम word से देखते हैं, कि cancer would आया कहां से, तो व पकड़ लिया, तो यह जब दी से छोड़ता नहीं है, तो वैसे cancer का भी है, अगर एक बार हो जाता है, तो वह पुश्किल होता है उससे निकल, इसलिए उस word से यह हमारा cancer word आया, तो अभी cancer word के बारे में समझ गी, लेकिन इस cancer होता क्या है, इसमें हमें यह कहना है, कि scientific हम क् कहता है कि uncontrolled growth of cells, मतलब cells का पेशियों का जो बढ़ाई, बढ़ती है, संख्या, उसमें उसका नियंदरन चला जाना, अभी हम visualize करेंगे, कि हमारा जो शरीर है, वो कुछ इटो की जैसा बना होगा, तो अगर इटे जब सीधी लाइन में होती है, तब उसे अच्छी सी दिवा होती है, उस दिवार से लेके बिल्डिंग करी हो जाती है, तो अपना शरीर में कुछ ऐसा पेशियों से बना हुआ है, तो ये पेशियों जब तक सही माईने में रहती है, तब तक हमारा शरीर अच्छा दिखता है, एक बात उनका नियंदरन चला गया, कि कितना नंबर में हो जाता है, तो वहां का फंक्शन में काम बिगाड आ जाता है, जैसे कि अगर एक ऐसे भी हो जाती है, तो मैं शाहिद यहां पे खड़ा के बात नहीं कर पाता है, तो वहां का नियंदरन चला गया, उनका बढ़ने का, तो वह काम ठीक से नहीं करेगा, खुद या फिर नहीं करता है कि cancer के बारें में बात क्यूं किये जाए, इतना जरुरी है क्या कि हम आके इतना लोगों तक जाए और बात करें, तो यह वह क्यों क्यूं जरूरी है, सबसे पहले बात कि cancer के usually हम स्टेजे करते हैं, वह कैसी भीमारी के stage 1, 2, 3, 4, ऐसे stages करते हैं, usually 4 stage करते हैं, इंडिया में क्या हो रहा है कि अ मतलब हो नंबर कितना है निगी असिकी अवेन से अलग अलग सब्सक्राय करना चाहिए तो इसलिए है तो इसलिए आगए के स्टेज में आते हैं लेकिन यह तो तो मुद्व काफी है कि पभई के बाइब करने चाहिए यह सोचने के लिए कि अब्हुत इसके बार अब dwune के बार की क्या सूच़ते है कि सबसे Sкоぎ कि बहुत लोगों के साथ में जैसे रहा है वह कह रहा है उसके इलाज भी अलग-अलग तरीके से बढ़ रहे हैं उनमें ने शुधार आ रहे हैं और टार्गेटिट थेरपी जा रहे हैं नहीं दवाई आ रही है तो उससे क्या हो रहा है दवाई बीमारी पूरी तरह ठीक होना यह भी चालू हुआ है और उसके साथ-साथ में उसको रोकना भी संभा होने लगा और कुछ होता है कि कम्यूनिकेबल है क्या मतलब एक दूसरा मेरे बाजुवाले को हो गया तो मुझे हो सकता है तो कैंसर ऐसी भीमारी है कि वह सिर्प छूने से या पर साथ रहने से नहीं कम्यूनिकेबल नहीं है वो किसी भी तरह का कैंसर हो मुझा रहे कर ऐसा लग सकता है कि वह तो इसके वालों को होना ही होना है सब कैंसर हेरीडिट्य है तो वैसे नहीं कुछ कैंसर में कुछ जेन समय पता संबंद होता है कि प्लिटेug उसमें से 5% प्रतिशत 5 ही ऐसे कि जैनेटिकली रिलेटेड़ हैं तो उन में से पूरा सब जैनेटिकली नहीं लेकिंगी हम ज्यादा बात करते हैं इन में शायर संभावना होती है ज्यादा की रोल तो उसके लिए अभी आपको होगा तो क्या करना चाहिए यह उसके लिए भी अभी उपाय है तो हेरेडिट्री मतलब खतम हो गया यह भी जरूरी नहीं है और वह 5 प्रतिशत तो अभी हम जानता है कि cancer करेंगे वह सब cancer के बारे में बात करेंगे इंडिया में जो common cancer किस cancer के लिए उन cases के बारे में आज हम और ने बात करेंगे और वो क्यों बात करना जो दो है क्योंकि अगर हम कंपेर करें हमारा इंडिया की केसे में कैंसर जो रिलेटेड है और बाकी जहां पे जरा और डेवलफ पार्ट हो चुका है इनके बारे में तो यह जादा तरह नहीं डिखते हैं कि अब दो तरीका है कि उनका स्क्रीनिंग जो हम बताने वाले हैं वहां पर होता है इतना पाउन है तो हमारे पर क्यों होना चाहिए और कितना आसान है वह यह बताएंगे कुछ जो इसकामन है उनके बारे में सबसे पहले हम बात करेंगे और कैंसर के बारे में और कैंसर हमें इसा देखने में अजीब सा लग सकता है लेकिन हमें पता होना चाहिए कि वह किस पाम में पहले दिखेगा क्योंकि कैसे होता है कि यह पिसरो ना सुच काम क कैंसर पहले के सवती द में आपकर जहें चला जाएगा चला जाएगा कुछ तो लग लेकिन ये इस पहले के स्टेज हो सकता है वह मास्क बड़ा बात में होगा तकलिप होगी माँ तब तो हम जाने वाले डॉक्टर के पास ठीक है तो हमें अगर मुग का कैंसर दिखता तो किस पार में दिखेगा चाले के रुख में कुछ मास्के जैसा दिखेगा या फिर रहनों में बदाव के जैसा दिखेगा कि हमारा मुख का जो रंग है वो गुलावी रंग 가 that रहा कि उस से हम अंधादा लगा सकते की यह शुरूआट कूई की कैंसर के वारे फुक्शा दिख्याबॉट वहां कि किस सवाजे से होता है वह तो बैको रिलेटर मतलब वह मुँव के एंसर के लिए तो जादा कारण हो सकते हैं वह हमें पता है कि मुँव में तंबागू रखते हैं लोग तो उसे होने वाला है लेकिन वागी कैंसर के रिस्क फैक्टर में इनका साथ इन्वाल्मेंट है तो 40 पर संट अगर हम यह इसे हमारे रिस्क बढ़ रहा है यह हम नहीं सोचते हैं तो हमारे आपके रिसेश्च वाले क्या के चालीस प्रतिशव के से इससे बचा जा सकता है तो अब हम कैंसर के बारें अभी रिस्क फैक्टर में हम जो सिगरेट तमबाकू उठका खेमी यह तो जानते है लेकिन यह और लुद किसी किसी में यह आदती नहीं होती लेकिन कैंसर हो जाता है तो बहुत सारे लोग किरूसे बशने क्लिए क्या के थे अरे उनको तो कुछ आदत ही नहीं थी फिर भी cancer हो गया तो मतलब मेरी आदत अगर continue रखोंगा तो उसमें मुझे कुछ फरक नहीं है तो मैं क्यों छोड़ू है ना तो ऐसा है कि 20 से 25 प्रतिशत हमें अभी तक पता नहीं है कि cancer किस वज़े से हो रहा है उसके पारे में अभी भी रही होगा तो मैं continue रखोंगा यादा तो वैसा है अभी यहां पर दो नीचे फोटो है इन आदत के बार में हमें बताना जरूरी है जो ब्रश हमें दीख रहा है कभी-कभी क्या होता है कि हम बाद में बदलिंक करेंगे बांब तकलीफ देते रहता है कि हम कहते कि कैंसर की संबावना की कारण यह को सकते हैं कि नॉर्मली आत्मी करता है कि होगा सब ठीक होगा बिंदाज हो जाता है तो वैसे नहीं है हर एक कैंसर में अभी जो मैंने बार-बार कहना हुगे कुछ ऐसा है कि जिससे हम उससे बचना बहुत पॉसिबल हो बाकी की देशन में नहीं दिख रहा है तो इस कैंसर के जो ओरल कैंसर है उसके बारे में जो स्क्रीनिंग है बहुत आसान है उसमें हमें सिर्प क्या करना है कि हमारा मुझे कुछ बदला तो नहीं है वो देखना उनमें three cancerous lesions रहते हैं मतलब cancer होने से पहले भी हमें to lesion की जिसे हमें परता चल सकता है कि cancer होने की संभावन ना है यह तो बहुत बढ़ी आ है कि cancer अभी तो गुआ नहीं कि उसके पहले हमें अंदाजा आगया कि इसके तो सफेद यह नाम गुलाबी रंग है मैंने का तो उसमें सफेद टॉब्वे बहुत पहले के स्टेज में भी दिखना चालो हो जाते हैं या फिर पाइब्रोसिस के जैसा कुछ तो होता है मतलब मुझ खुलने में दिक्कत आ जाती है यह अगर सीरे साथे सब्सक्राइब तो यह दो चीजे है और भी बहुत सारी चीजे होती है लेकिन सबसे में बात क्या है यह पता नहीं होता है इसलिए हम बात नहीं करते उसके बारे प्रश्टेट नाम की ग्रंथी होती है वो सिर्फ मर्दों में पाया जाती है मर्दों में पाया जाने वाले कैंसर में यह भी कहले टॉप 3 में आता आथे प्रोश्टत्र के निगूर्श के टकलिफे तो जब घृती है चारी के बाध में बहुत कॉekk司 नहीं होता है खोंग के होती अस कि यह सो लक्षण है सिर्फ कैंसर में हो ऐसा ज़रूरी नहीं है और भी बहुत सारे मुझ का अगर कैंसर के बात करें तो अलग बीमारी के वज़े से भी हो सकता है लेकिन दिक्कर कि है कि हम छोड़ देते बाद में जाएंगे बच्चे का एक्जाम है हमें प्रेजनेशन देन है तो सलाह लेनी ज़रूरी है अब इस कैंसर के बारे में भी जी स्क्रीनिंग वाली टेस्ट है या फिर्जू हमें थो रट बता देगी हो हे कि ने तो कि लिए सबस्के बीड़ करों तो ुसके बारे में जानना तो नहीं तो फिर भी वह इंडिया क्यूंक्य जाते नहीं है जल्वी करतें कि डिसरा सब्सक्राइब की सबसे जबेसे ब talk करेंग analogy रिश्ट कैंसर में है तो यह प्रेस कैंसर में इंडिया सबसे ज़्यादा के से जो इनमें जो लक्षन हमें दिख सकते हैं वो क्या है वो किस फॉर्म में हमें दिखता है तो एक है गाट का आना इस फिर्म का होना यह बात है यह यह दिखता है तो शायद देर भी हो गया भी होगा पता नहीं तो पहले ही कैसे जान ले एक तो तो उसकी स्क्रीणिंग में क्या आता है सेल ब्रेस्ट एग्जामिनेशन मतलब उतकर स्थन का फुदी जाज कर सकते हैं अगर गुद में दिक्कत है तो वह आसान तरीके से कोई तो डॉक्टर की बाद सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यूजवली जब मेंस्ट्रूल साइकल चालो हो जाती है उसका हम पहला दिन पकड़ेंगे उस एक दिन से कांट करके साथ वे दिन तो साथ दिन के बाद में दूसर कित्व साइकल की सबसे होती है उसे यगर लक्षन कुछ है तो ज्यादा नजर आते हैं इसलिए फ एक्षेसमेलाब कैसा करें सब्से पहले तो नॉर्मंड क्या है मेरे शरीर क्या है अब कि आपको पता चलेकर कि अलग कुछ हो रहाया की उस उसके बाद में अभी एक्चुल एक्जामिनेशन के बास आते हैं अगर कुछ इसमें नजर आ रहा हैं तो हम कुछ कर सकते हो तो एक्चुल एक्जामिनेशन कैसा करेंगे तो समझ्य सब्सक्राइब लेप्ट ऑन और समें इदいくों है एक्जामीन कर रहे हैं तो Kerry göz और उसके बाद में राइट हैं त्री फिंगर्स ऐसे लेने हैं प्लैट और उसको फिर ऐसे घुमाना सब्सक्राइब बाहर की तरफ से जाके सेंटर की तरफ जाएंगे ऐसा चारों तरफ से करते जाएंगे एक यहां दूसरा तीसरा और पांच भी जगाह है अपनी बगल में तो यह भूलना नहीं है क्योंकि लेंट नाम का रहता है कि जो स्त्राव लेके जाते हैं वह भी शायद पहले बढ़ जाए आपके सब्सक्राइब करना है तो उसके लिए बहुत सारी वीडियोस है अगर उससे नहीं पता चल लाए तो और पहले उनसे करवा के देखिए कैने सब्सक्राइब करते हैं तो अब उनसे बहतर तरीके से खुल के दरा देख सकते हैं दूसरी स्क्रीनी है मैमोग्राफिय जो है खुद का एक्श्रमिनेशन खुद करेंगे तो शायद ऐसा हो सकता है कि वह गांट के जैसा कुछ है वह बढ़ा होके आपको तब पता चले लेक सब्सक्राइब करेंगे तो इससे तकलीफ नहीं उनकी एक सरे के जैसा है तो आप सिर्फ डॉक्तर के पास जाएंगे वह करवा लेंगे तो आसान है मतलब यह भी स्क्रीनिंग टेस्ट और बहुत ज़ंदी पता चल जाएगा उससे अगला ब्रेस कैंसर में अगले हम बात जाने के वह है कि कारण क्या हो सकते हैं क्योंकि यह टॉप नंबर पर तो और थोड़ा कारण के बार में और डीटेल में जान लेते हैं पहले बात हो चुकि जोड़ा सा रिलेशन हो सकता है तो आप वह चेक अप करवा के लिए नहीं लेकिन और क्या कारण हो सकता है जिस से बच्चन अची एक है दवाईयां मतलब जो औरल कांट्रसेप्शन कहते हैं मतलब जो खाके हम गर्बन के कंट्रोल के लिए जो बोलिया लेती है अभी इंडिया में दिक्कत क्या है कि मेडिकल में जाओ कोई भी दवाई लेलो जहर से आपको शरीर को फरक पढ़ने वाला है उससे तो इससे अगर उसका सेवन बहुत जाता बढ़ गया और फिर गलत तरीके से हम लेता है वो भी एक रिस्क पैक्कर है ब्रेस्ट कैंसर में जाता है तीसरा है कि मां को खुद का दियोद देने की आदर जनरली हमको पता होता है कि जह मैने तक सिर्फ जो बच्चे मां का दूद देना है उसके बाद में कम से कम दो साल तक बच्चे को मां का दूद देना है लेकिन पते की बार यह है कि नाच्रल प्रोटेक्शन देता है अगर हम प्रेस्पीडिंग करें तो अगर वो नहीं देते हैं तो रिस्क बढ़ता ह तो यह कुछ ऐसे risk factors हैं, बाकी भी बहुत सार हैं, जैसे कि उमर के साथ बढ़ेगा, घर में किसी बोगा तो और जादे जैसे हैं, तो यह सब चीज़े हैं, लेकिन इन चीज़े के बार में शायद हम कुछ कर सकते हैं, करने के लिए possible है, यह risk factors को हम बच सकते हैं अगला है cervical cancer, cervical मतलब क्रीवा का यानि कि गरवाशे जो है, उसके मुख का भाग रहता है, यह पूरा गरवाशे है और यह इसका मुख का बाड़ है, तो उस एरिया का उन गला cancer, इंडिया में यह दो नमबर पर है cancer, जो females में होता है, तो इसके बार में जानना की जरूर नहीं ह कारण है, लेकिन इससे बहुत जरूरी बात यह है, कि इससे बचा जाना और इसके बार में बहुत आसान हो गया है, कैसे बच सकते हैं, तो एक वैक्सीन रहता है, तो यह कारण क्या है cervical cancer होने के, तो human papilloma virus, HPV नाम का एक वाइरस है, उसके वज़े से होने की ज़्यादा संबंद रखने चालू हो जाते हैं, उसके बात में वो virus का contact बढ़ सकता है, तो यह अभी यह किसलिए बता रहे हैं, क्योंकि इस virus के उपर अभी vaccine भी available है, जो usually 9 साल की उमर के पार, 15 साल की उमर तक recommendation है, लेकिन वो जब तक संबंद रखना का उमर चालू होता है, उसके दूसरी लेकिन यह vaccination का तो पार अलग होगे, लेकिन सबसे ज़रूरी बात यह है, कि इसकी जो screening test है, वो बहुत पहले ही protection दे देती है, बाकी कैंसर के बारे में हम वो test करें और पता चले कि वही आपको cancer है कि नहीं, उसकी संबावना और survival cancer की संबावना में फरक है, क्योंकि पैप test करने में बहुत आसान है, क्या करते है कि वही सिर्फ एक ब्रश से लेके ब्रश लगाना रहता है, उस ब्रश पे एक cells आजाते है अपने अपने cervix के और उसकी ज्यांच होती है, मतलब यह इसका मतलब क्या हो गया कि कुछ दर्द होने वाला नहीं, बहुत आसानी से ह ना कुछ काटना है, ना कुछ है, सिर्फ वो चूप के ब्रश निकल जाएगा और जांच हो जाएगी उसके, और उससे और खाइदा क्या होगा, यह यूजिवल हम रेकमेंट करते हैं कि तीन साल में एक बार करना है, इसके बाद में हर तीन साल में से देख बार 65 साल की उमर सब्सक्राइब का में आपको टेस्ट करके बहुत ज़ल्बी पता चलता है, एक या दो साल पहले अगर यह पता चल ज़िगा, दवाई लेकि कोई का चांस ही नहीं है, यह अलग बात है, तो बाकि की देश में बहुत कम दिखता है, क्योंकि आपने यहां पर पता ही नहीं य यह देश की बारे में बात कर लिए, क्यों होता है? यह छो़ड की और कुछ लक्षन होते क्यों तो बहुत जो कई तो घर hamm marketers है, टीक न फिन नहीं हो रह हो तो वह आपने में और पता चांस हो बहुत लोल्ड़ा, इस cosmetic यहिरा वह लादी पीटला है ऐसा भी हो सकता है नहीं मैं पूरा सब एक साथ बता दूना तो शायद वो मुश्किल हो जाएगे ध्यान रखने में एक बैग में कपड़े बरो तो दबाओ दबाओ दो पैग तो फिल नहीं है कुछ समझ में आने वाला तो आज के लिए हम क्या करने वाले हैं वो तीन चार कैंसर पारें बता है वो ब है अभी सब गवर्मन प्रोग्राम में बढ़ रहा है तो ओरल कैंसर के तीन साल पहले के अरां वन लाग केसे से नए केसे नए केसे एक लाग क्या सब्सक्राइब लेकिन बात यह है कि वो उसका स्प्रेडिंग जो है वो बहुत बढ़ रहा है अभी के आकड़े अगर हम दे कैंसर का यह है और बाकी पिर कैंसर के बारे में जान लेंगे दीरे दीरे करके लेंगे इसके बारे में जानके सिंप्टम्स जो है आप अब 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 कुछ तस्वीरे देख रहे हैं यह बहुत जानी वानी तस्वीर है इंगे कॉमन बाद क्या है सब कैंसर के सरवाइबर से घजिवाा इनका ठीक होए दिरह यह दिरया इनका कैंसर के बारे में सिल डर बटके मतलब नहीं है यह से क्या ना इसलिए हम कहते कि रों कैंसर से डो कदम रहेंगे दूसरा कदम क्या है कि से बचना है यह और थोड़ा किड़ें यह 10 यह इंसमें गज automation Moscow कि यह वी इत…जोरा कैंसर जिन में doing कैंसर नाओ है पंबापव है और फा गुष्साकिश्य नाओ है अभी खान पान के मामले में अगर बात करें तो हम इनको असोशियेट नहीं करते हैं शायद बहुत बात कि शराब थोड़ी से ले लेंगे तो अगर वह सिग्रेट बगर के साथ है तो उसका इंपाक्ट और बढ़ जाता है अगर सिग्रेट और शराब साथ में आजाती है तो इतना उसका इंपाक्ट है बाकि खाने के मामले में कि हम फास्ट फूड्स है कोई टाइम टूटाइम खाना नहीं है इन चीजह अभी फरक पड़ता है शायद हमने बता हैं कैंसर की बारे में ना हो और इसका पड़ सकता है तो अभी करें क्या कि सबसे पहले हैं कि हमें जो खा रहे हैं फीक से खा रहे हैं कि देखने हैं और कुछ ऐसे हैं जैसे की तामाटर हो गया तो इन में थोड़ा सा प्रोटेक्टिव वाल्यू भी है एंसर से बचने कि इनका अगर हम सेवन पढ़ा है तो उससे बचा जा सकत है मदद हो सकते दूसरा है एकसेज के मामले मैं ऐसे जरूरी नहीं कि जिम में जाके करें उसी को एकसेज़ेश करें ऑद जरूरी नहीं चोड़ा तो इससे शुरूबात करते हैं फिर रधा में देखते हैं 15 विड़ में हो जाएगा मुशकिल नहीं हार एक जाइट को हिलान तुछ समय में उस से शुरूबात करते हैं करेंगे और उसके बाद में देखेंगे बढ़ेगा वह घर में ही करना है कि यह करते हैं कि वही एक्सराइज है तो वही होगा तो एक्सराइज रखना कुछ नहीं है पसीन आना चाहिए 15 मिनट भागना चाहिए ऐसा जरूरी नहीं कुछ ना कुछ हमें शुरुवात करनी है उसके बाद में देखेंगे सो हफते में तीन दीन फंदरा मिनिट के लिए घर पर बैठके बच्चों से पीटी करवा लेकिन ये एक्स्कुरियोस नहीं चलेंगे काम ही दिन बर चलता रहा तो हमें नहीं पता जावा है फिर ऑफिस में इतना टार्ग लेकिन बाखी के लिए खिक नहीं हो रहा है और स्क्रीमिंग जैसे हमने पताया जरूरी नहीं है अगर उसक्रीनिंग पहले कर वा लेते हैं तो बहुत पहले बच भी जाएंगे कुछ बूला है थे स्क्रीनिंग का भी आप ध्यान रखिए बुला है कि बहीं साल में एक बार जरूर इनके बार में पूछना है कि उस एंगल से भी आपको कुछ लग रहा है तो हमें जरूर बता हिए तो आज के लिए मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा हम अगर वो प्रिंग की कपई से पी देती है तीस-चालिस मिनिटी ओपर अगर उस बोल दे तो पता नहीं कहा चा करता हम आपको इतना नहीं कहरता हम आपको इतना एक्सिपरिश है करता हूं सो थे जरूर नहीं कहरेंगे उसके बाद में फुलला है कि अब में से तीच्छा लोगो को वालो दे कि अधिस-टीचा लोग को बालू दे कि मिस शेखर जो जो है मैं मेडिकल लाइन से हूँ तो उनको थोड़ी बात वैसे ही कंसे बाट सुना हुआ था और मैं जब उनको पैली बार वा था 2005 में शुमर में एक वास प्रेजिंग था एक एक कंपनी का यू कैंसर मेडिसिन बेश्टे थे तब कैंसर स्प्रेश्टिस्ट मेरे जानते थे ताट उनको लगा कि ब्रेस्ट में कुछ है गरबड और क्योंकि मेडिकल स्रेनेटरी तो जासे एक डॉक्तर है अंदर डिस्टेंसरी और भी पे डॉक्तर लेडी रॉक्ती उनको जाके बुला की फोज़े कुछ ऐसे लगता है आप चेक कर लो मैं इनकी बात कैश करका बतावाँ क कि अर्ली डियाग्नोसिस का फैदा किया है तो जैसी डॉक्तर ने चेक किया हो केंते है भी मुझे कुछ लग रहा है आप जाके ममोग्राम कर लो वाइक न गाड़ी उठाई सीधर ड्राइब कर अकेली कहीं सीधर महां पे ममोग्राम कराया और इसको बोला भी रिपोर्ट आ अगर दो जाज़ा है तो जैसे इंको लगा कि यह भी रिपोर्ट पॉस्टिव आई यह नो में पोन किया मैंने प्लाइट पोगल के अगले मिन सुबह आगया और तूकि डार्ट पोई थे थे उनको मैंने राथ को फोन किया कि ऐसे-एसे वाइस की रिपोर्ट आई है तो प पुरी परने से शे महीने में क्यो रोगे तो बेनेफिट ऑफ अर्ली डियाग्नोसिस इसमें अवेरनेस और अर्ली डाग्नोसिस का हमारे गर में एक्जाम्पल है इसलिए मैं इतना कन्वेंसिंग ली सब को बदा रहा था कि इसमें आई है ज्यादा ज्यादा लोग आई है जो क्योंकि जब यह लेट हो जाता है इसको कॉंट्रोल करना ठोड़ा सा था मुश्कुल हो जाता है और पेशेंट बहुत ज़्यादा सब्र करता इसको overe splits दिए हो और लाईफ क मुष सब्सक्राइज भी जली जली जाती है उसमें हम दों क dei हों ती और क्पारधोमे थी कि दुबारा पूरी तरह से ठीक ही और इसलिए कि अर्ली डियाग्नोसिस और अर्ली ट्रीटमेंट, राइट प्रॉपर ट्रीटमेंट उनको मिलिया तो यह इस चीज़ों को लाइटली नहीं लेना चाहिए, यह कैंसर का कोई पर्टिकलर रीजन नहीं होता कि आप आने से हो ग कोई पर्टाने के लिए कोई फॉस्ट नहीं लगती है, आजकल तो फ्री चगप होता है, फ्री जागे आप किसी भी चरिटेवल हॉस्पिलल में कहीं पर भी जागे अपने आपको चगप करा दे रहे हैं तो मेरी यह रिक्वेस्ट है कि एज़े मैं चाहता हो कि ज्यादा ज एक अगर देख देख वीक बात करें जोगी कल भी मजे नहीं लगता क्योंकि जासा भी यह जो कवर नी करेंगे तया मांस प्रोगाम में अगर एक दो वीक बात करेंगे ना तो कफी आपको आपना सहात वाईते शो असो नो मीच चरस्ता तया वाले था शो शर्ण रह रह लेला सो तया वाले अज तुम्ही रिक्वेस्ट करों त्या ना साभू शबता कि माला आदा था या पाउंता या तर तुम्ही एकाम गुरू शबता है क्ड़ी आपता वर वित करऴ शुबता क्रक्यों आरे वाण। वित कर्या करягाए्प मातान। व Рचेर वर जायों फिRo bending लाव् торов पलावा तैवी आप देख्रेटारम कषके रखाएवी कलावा तैव पलावा तैवी जा लौ वकैना overe- zeg everybody to share see watch and enjoy the Palawa TV I'm going to show you what I'm going to show you